Hello friends, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के नंबर वन स्टडी चैनल wifistudy में। तो दोस्तों मैं आज आपसे माफ़ी चाहता हूँ, क्लास थोड़ी लेट स्टार्ट हुई, मतलब बोर्ड पूरा हैंग हो गया था फ्रेंड्स, स्टार्ट ही नहीं हो पा रहा था। तो अब इस टेक्निकल इशू में फ्रेंड्स आप भी कुछ नहीं कर सकते, हम भी कुछ नहीं कर सकते, तो मैं आपसे माफ़ी मांग सकता हूँ बस। चलिए दोस्तों क्लास स्टार्ट करते हैं। आप लोगों को पता है रोज़ सुबह साढ़े नौ बजे अपनी क्लास होती है दोस्तों, और एम हम सबका एक ही है, जो रेलवे एग्जाम है, RRB NTPC है, लेट्स क्रैक इट. ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स क्लास की। और आज मैं आप लोगों को बता दूं, आज जो हमारा जो टॉपिक स्टार्ट होने जा रहा है बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बोर्ड देखो वापस स्टार्ट हो गया, परेशान करना। जब तक मैं आपसे थोड़ी सी बात कर लेता हूं दोस्तों, ये बोर्ड रेस्पॉन्ड करे जब तक। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। आज हमारा जो लेक्चर स्टार्ट होने वाला है वो होगा दोस्तों gravitation यानी गुरुत्वाकर्षण। ठीक है दोस्तों, चलिए फ्रेंड्स इससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों, ये बोर्ड ही वर्क नहीं कर रहा है आज, पता नहीं क्या हो गया इसको। इस बोर्ड का क्या करें अपन। चलिए I think चालू हो चुका है। तो फ्रेंड्स शाम को चार बजे आप लोग लाइव टेस्ट जरूर अटेम्प्ट करा करो, बिल्कुल फ्री होता है, काफ़ी आप में इंप्रूवमेंट होगा इससे। ठीक है दोस्तों, आगे हम लोग बात करते हैं सर ये मिलेगा कहाँ पर। तो फ्रेंड्स आप लोग अनअकैडमी ऐप डाउनलोड करें, रेलवे एग्जाम सेलेक्ट करें, वहाँ पर सर्च करें नीरज जांगिड़। ठीक है, रेलवे एग्जाम्स में होगी दोस्तों, ध्यान रखो, रेलवे में, रेलवे में, रेलवे में, रेलवे एग्जाम सर्च करो, नीरज जांगिड़ सर्च करो और मुझे फॉलो कर लो। यहाँ पर स्पेशल क्लासेस में मिल जाएगा शाम को चार बजे। ठीक है, और अगर आप लोग कोई भी अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन ले रहे हो तो नीरज इलेवन रेफरल कोड लगा के आप लोग टेन परसेंट का डिस्काउंट पा सकते हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं अब हम लोग gravitation यानी गुरुत्वाकर्षण। दोस्तों मैं फिर आपसे माफ़ी मांग लेता हूं, आज जो अपनी क्लास लेट स्टार्ट हुई, ठीक है, कल से आप लोग का ऐसा नहीं होगा, आप लोग जानते हैं रोज सुबह साढ़े नौ बजे हम लोग स्टार्ट कर देते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों gravitation. देखिए फ्रेंड्स gravitation क्या होता है आप लोगों को पता है दोस्तों, इस यूनिवर्स में, इस ब्रह्मांड में कोई भी दो मास हो दोस्तों, कोई भी दो ऑब्जेक्ट हो, वो आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। मैंने क्या बोला फ्रेंड्स, कोई भी दो मासेज हो, फॉर एग्जांपल एक मास एम वन मान लीजिए और एक एम टू मान लीजिए, कोई भी दो द्रव्यमान हो दोस्तों, वो आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। क्लियर है? और इसी चीज को हम लोग बोलते हैं दोस्तों gravitation यानी गुरुत्वाकर्षण।
अब आप बोलेंगे कि सर कोई दो मासेज आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं, तो फॉर एग्जांपल सर ये मार्कर, ये आप लोग का हाथ में जो रिमोट है इसका भी कुछ मास है, मेरा भी कुछ मास है, दोस्तों क्या ये भी अट्रैक्ट करेगा क्या मुझे और मैं भी इसको अट्रैक्ट करूंगा क्या? सबसे पहली चीज आप लोग ये ध्यान से समझिए फ्रेंड्स, कोई भी दो मासेज जब अट्रैक्ट करता है तो मान लीजिए फ्रेंड्स एफ फोर्स है, अट्रैक्शन फोर्स, आकर्षण बल एफ है, इसका मतलब क्या है दोस्तों, एम वन जो होगा वो एम टू को एफ फोर्स से आकर्षित करेगा। सिमिलरली उतने ही फोर्स से दोस्तों एम टू इस एम वन मास को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। पहली बात तो ये। तो आप लोगों के अकॉर्डिंग फ्रेंड्स ये भी दो मासेज है, मेरा कुछ द्रव्यमान है, इसका कुछ द्रव्यमान है, क्या ये भी आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे क्या? बिल्कुल अट्रैक्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स फिर मैं इसकी तरफ खिंचा हुआ चला हुआ क्यों नहीं जा रहा, या फिर ये मार्कर मेरे तरफ क्यों नहीं आ रहा, ये रिमोट मेरे तरफ क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि फ्रेंड जो ये फोर्स होता है ये आप लोगों के पिक्चर में कब आता है? पिक्चर का मतलब क्या है दोस्तों, इसको हम लोग कंसिडर कब कर सकते हैं, जब दो बड़े बड़े मासेज हो। ये छोटे छोटे मासेज के बीच में इतना अट्रैक्शन फोर्स नहीं होता, ऑलमोस्ट जीरो होता है। अगर दो बड़े बड़े मास की बात में बात करें, जैसे पृथ्वी और चंद्रमा ले, तो फ्रेंड्स दो बड़े बड़े द्रव्यमान लेना, तो उन पे फ्रेंड्स क्या होगा, ये gravitation फोर्स क्या होगा फ्रेंड्स आप लोगों को दिखेगा कि हाँ भाई ज्यादा अमाउंट का gravitation फोर्स है। समझ में आ गया क्या? तो मैं gravitation को मैं क्या बोल सकता हूँ फ्रेंड्स, gravitation जो है सर वो एक नेचुरल फिनोमिना है, ठीक है, एक नेचुरली हो रहा है, ये आप लोगों को ऐसे नहीं है कि आप लोगों ने कुछ करा है इसलिए हो रहा है, एक नेचुरल फिनोमिना, एक प्राकृतिक घटना है जिसके द्वारा दोस्तों जो मासेज होते हैं, द्रव्यमान होते हैं, वो एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। समझ में आ गया? ठीक है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें फ्रेंड्स, आप लोगों को पता है ब्रह्मांड में जो भी मौजूद आप लोग के पार्टिकल है ना, गैसेस जो पार्टिकल है फ्रेंड्स, क्या उनके बीच में भी अट्रैक्शन हुआ होगा क्या? क्या उनके बीच में भी दोस्तों आकर्षण रहा होगा क्या? और दोस्तों वो आकर्षित होके ही दोस्तों किसका निर्माण हुआ है, तारों का निर्माण हुआ है, स्टार का निर्माण हुआ है। तो फ्रेंड्स कोई भी दो मासेज आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स अगर हम लोग बात करें ब्रह्मांड में जो जितने भी पार्टिकल्स थे फ्रेंड्स, वो आप लोगों के एक दूसरे के से अट्रैक्ट होके आकर्षित होके दोस्तों किसका निर्माण हुआ है, तारों का हुआ है, डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर का हुआ है। और नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं दोस्तों, ये जो गुरुत्वाकर्षण की जो सीमा होती है ना, वो अनंत होती है। अनंत का मतलब क्या है फ्रेंड्स, अगर एक मासेज यहां पर रखा है, एक मासेज बहुत डिस्टेंस पर रखा है, तब भी फ्रेंड्स क्या होता है, इनके बीच में gravitation होता है। लेकिन प्यारे दोस्तों जैसे जैसे दूरी बढ़ती जाएगी क्या गुरुत्वाकर्षण का प्रभाव कम होता जाएगा क्या? भाई कोई तो दो मासेज तो दोस्तों पास पास रखे हैं तो ज़्यादा अट्रैक्ट करेंगे, अगर आप लोग इनको दूर लेकर जाओगे तो इनके बीच में जो अट्रैक्शन होगा, आकर्षण होगा, क्या कम होगा क्या? तो मैं वही बोलना चाह रहा हूं कि दोस्तों बढ़ती दूरी के साथ में फ्रेंड्स इनका जो प्रभाव होता है वो कम होता जाता है। क्लियर है क्या सर? पूरा फ्री पढ़ाएंगे क्या? बिल्कुल पूरा फ्री पढ़ाऊंगा। और कोई डाउट है किसी को? और कोई किसी को डाउट है? नहीं है ना? चले आगे, आगे चलते हैं।
अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं sir universal law of gravitation, यानी गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम, जो कि आपको न्यूटन ने दिया। तो फ्रेंड्स होता क्या है, इनके अकॉर्डिंग क्या है, समझो बात को। तो फ्रेंड्स अगर कोई भी दो मास है जो दोस्तों, लेट सपोज एक मास है m1 और लेट सपोज दोस्तों एक मास है m2, कोई दो द्रव्यमान है m1 m2, और दोस्तों इनके केंद्र के बीच की दूरी आप लोग मान लीजिए r है। आप लोगों को पता है फ्रेंड्स कोई भी दो द्रव्यमान आपस में एक दूसरे को आकर्षित करते हैं कि बिल्कुल करते हैं, तो ये m1 वाला m2 वाला दोनों आपस में एक दूसरे को क्या करेंगे, आकर्षित करेंगे, और जो आकर्षण बल होगा दोस्तों उसको क्या मैं F मान सकता हूं क्या? तो फ्रेंड्स जो आप लोगों का ग्रेविटेशनल जो लॉ है, न्यूटन का जो ग्रेविटेशनल लॉ है, वो क्या बोलता है दोस्तों कि इन दोनों द्रव्यमानों के बीच में जो लगने वाला आकर्षण बल है ना F, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है m1 और m2 के। मतलब कहने का मतलब है दोस्तों कि अगर आप लोग m1 मतलब ये पहला वाला द्रव्यमान डबल कर दो तो फोर्स डबल हो जाएगा, या दूसरा वाला द्रव्यमान डबल कर दो तो फोर्स क्या हो जाएगा आप लोग का, डबल हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों जो फोर्स है वो समानुपाती है किनके, द्रव्यमानों के। तो ये इन्होंने पहली चीज बताई। दूसरी चीज इन्होंने क्या बताई, जो फ्रेंड्स लगने वाला आकर्षण बल है वो क्या है फ्रेंड्स, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी दोस्तों व्युत्क्रमानुपाती है किसके, इन दोनों के बीच की जो दूरी है ना आर, उसके वर्ग के। तो F is inversely proportional to R square. और दोस्तों अगर मैं इसको समीकरण नंबर एक बोलूं, अगर मैं इसको समीकरण दो बोलूं, तो अगर हम लोग इन दोनों को जोड़े तो हमारे पास में आ गया कि सर जो लगने वाला अट्रैक्शन फोर्स है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एम वन एम टू के, यानी इसके तो समानुपाती है और इस आर स्क्वायर के क्या है, व्युत्क्रमानुपाती है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। और प्यारे दोस्तों जब भी एक प्रोपोर्शनल का साइन हटता है तो एक कांस्टेंट आता है। और दोस्तों जब हम लोग इसको खोलते हैं तो हमारे पास में जो अट्रैक्शन का फॉर्मूला आ गया वो क्या आ गया, capital G M one M two upon R square. ये हमारे पास में लगने वाला आकर्षण बल आ जाएगा। क्लियर है क्या? अब समझते हैं इसमें एक एक चीज क्या है। तो M1 आप लोग जानते हो सर पहला द्रव्यमान है, M2 आप लोग जानते हो दूसरा द्रव्यमान है, और दोस्तों R क्या है सर, इन दोनों द्रव्यमान के बीच की दूरी है। सर ये कैपिटल G क्या है दोस्तों, हमें कई बार कंफ्यूजन होता है सर वो जो स्मॉल g है 9.81 क्या ये वही है क्या? नहीं दोस्तों, ये कैपिटल G बिल्कुल अलग चीज है दोस्तों। इसको हम लोग बोलते हैं क्या, universal, universal gravitational constant, universal gravitational constant, जिसको फ्रेंड्स हिंदी में बोला जाता है सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक। अब दोस्तों एक क्वेश्चन आता है कि सर इसको यूनिवर्सल क्यों बोलते हैं? दोस्तों यूनिवर्सल का मतलब क्या है? जैसे कोई चीज होता है यूनिवर्सल ट्रूथ, यूनिवर्सल ट्रूथ का मतलब दोस्तों जो हमेशा सत्य होता है, चाहे आप लोग ऑस्ट्रेलिया में रह लो चाहे आप लोग इंडिया में रह लो, वो चीज हमेशा सत्य होती है। क्लियर है क्या? तो फ्रेंड्स यूनिवर्सल का मतलब क्या है दोस्तों, जो इस कैपिटल जी की वैल्यू है वो हर जगह सेम है। इस ब्रह्मांड में कहीं पर भी चल जाओ आप लोग फ्रेंड्स, इंडिया में रह लो, पाकिस्तान में रह लो, कहीं पर भी रह लो, पृथ्वी के किसी भी कोने पर रह लो, ब्रह्मांड में फ्रेंड्स इसकी वैल्यू फ्रेंड्स क्या रहेगी, फिक्स रहेगी। और इसकी जो वैल्यू होती है कैपिटल जी की दोस्तों वो क्या होती है, six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन होती है। क्लियर है क्या सर? इसके आगे कुछ यूनिट भी तो आएगा, कुछ मात्रक भी तो आएगा, तो क्या आएगा आइए देखते हैं। तो दोस्तों इस जी को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं कि F R square upon M one M two, बताओ ऐसे लिख सकता हूं क्या? तो फोर्स की यूनिट क्या होती है जरा मुझे बताइए सर, न्यूटन होती है। सर are दूरी की क्या होती है सर यूनिट, किसमें मापते हैं, मीटर में नापते हैं, तो ये मीटर स्क्वायर हो जाएगा क्योंकि आर स्क्वायर है, और नीचे दोस्तों दो मास है तो के जी स्क्वायर, तो ये इसका मान हो जाएगा दोस्तों कैपिटल जी का क्या हो जाएगा six point six seven into ten की power minus eleven newton metre square upon K G square. Clear है क्या? अब दोस्तों आप लोगों से अगर एग्जाम में पूछा जाए कि कैपिटल जी का मान कहां पर ज्यादा होगा दोस्तों, पोल्स पे, मतलब ये अपनी अर्थ होती है दोस्तों, इसको बोलते हैं पोल्स यानी ध्रुव, और ये होता है अपना इक्वेटर, है ना, ये अपना होता है इक्वेटर यानी विषुवत। तो अगर आप लोगों से बोले दोस्तों ध्रुव पे ज्यादा होगा ये विषुवत पे, तो कंफ्यूज नहीं होना दोस्तों, इसका मान हर जगह सेम होता है कैपिटल जी का। समझ गए? चलिए आगे चलते हैं। एक चीज ध्यान रखिए फ्रेंड, जो कैपिटल जी की जो वैल्यू है ना, that was found out by Henry Cavendish. दोस्तों जो इसकी वैल्यू अभी निकाली ना, जी बराबर six point six seven into ten की power minus eleven newton metre square upon K G square. आप लोगों से क्वेश्चन में पूछा जाता है कि कैपिटल जी की वैल्यू किसने निकाली, तो फ्रेंड्स हेनरी कैवेंडिश ने निकाली। ये मैंने यहाँ पर आप लोगों को लिख दिया है। कहानी क्लियर है क्या? समझ में आ गया? यहाँ तक कोई डाउट आप लोगों को नहीं होगा। चले दोस्तों, चलिए आगे हम लोग बात करते हैं कि सर जो Newton's law of universal gravitation आप लोगों ने बताया, या गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम जो बताया, आपने लिख के बताया सर इसको एक बार पीडीएफ में भी दे दो, तो ये मैंने पीडीएफ में सब आप लोगों को लिख दिया है जो मैंने आप लोगों को बताया है कि किन्हीं दो द्रव्यमान, लेट सपोज एम वन है और एम टू है, और इन दोनों के केंद्रों के बीच की दूरी मान लीजिए आर है, तो जो लगने वाला फोर्स होगा ना एफ वन, एफ वन क्या है दोस्तों, एफ वन क्या है, जो फ्रेंड्स एम वन मास पे लग रहा है, या फिर फ्रेंड्स एम वन जिस फोर्स से अट्रैक्ट हो रहा है, और एफ टू क्या है, एम टू मास जिससे अट्रैक्ट हो रहा है। और दोस्तों मैंने आपको बताया ये दोनों ही बल क्या होंगे, समान होंगे, ठीक है। तो जो एफ वन या एफ टू आप लोग बोल लीजिए, इनका मान कितना होगा, G M one M two upon R square होगा। कहानी क्लियर है? ठीक है।
अब आगे हम लोग चलते हैं दोस्तों, वेट ऑफ अ बॉडी, बहुत शानदार कॉन्सेप्ट है दोस्तों, किसी पिंड का भार। आइए समझे इसको, आइए। तो फ्रेंड्स अगर हम लोग बात करें एम मास की, क्या है, कोई बॉडी है, ठीक है सर, ठीक है सर, इसका वेट क्या होता है, इसका भार क्या होता है सर, इसका भार होता है एम जी, इसका भार होता है दोस्तों एम जी, ये होता है कि भार, ठीक है सर। ये भार कहां से आया, आज मैं इसकी असलियत आप लोगों को बता देता हूं कि वेट कहां से आया। प्यारे दोस्तों ये भार कुछ भी नहीं है सर, ये ये पागल बना रहे हैं आपको। भार बताऊं क्या है, बता दूं, ये कुछ भी नहीं है, पृथ्वी द्वारा, पृथ्वी द्वारा, पृथ्वी द्वारा लगाया गया आकर्षण बल है और कुछ भी नहीं है। पृथ्वी द्वारा लगाया गया आकर्षण बल है, अट्रैक्शन फोर्स बाय अर्थ, पृथ्वी द्वारा लगाया गया आकर्षण बल है। सर कैसे, समझ में नहीं आया, आइए पहले समझाते हैं इसको। पहले मुझे एक छोटा सा एक चीज बताइए दोस्तों, चार किलोग्राम की कोई वस्तु है और एक मान लीजिए फ्रेंड्स ट्वेंटी के जी का कोई मास है, किसका वेट ज्यादा होगा, जल्दी से बताइए किसका भार ज्यादा होगा दोस्तों, चार वाले का या बीस वाले का? सर फॉर्मूला होता है एम इंटू जी, तो ये हो जाएगा फोर इंटू जी, ये हो जाएगा फोर, ट्वेंटी इंटू जी, सर इसका ज्यादा होगा। और अभी मैंने आप लोगों को बताया दोस्तों जो वेट होता है, जो भार होता है, वो क्या होता है, पृथ्वी द्वारा लगाया गया आकर्षण बल, यानी अट्रैक्शन फोर्स बाय अर्थ। यानी कहने का मतलब आप लोग ये बोलना चाह रहे हो कि दोस्तों अर्थ इसको ज्यादा अट्रैक्ट करेगी। तो आइए इसको फील करते हैं, देखो, और बिल्कुल सही आप लोग सोच रहे हो। चलिए इसको समझते हैं दोस्तों, ध्यान से देखिए। मैंने आप लोगों को बोला कि ये है आप लोगों की दोस्तों अर्थ है, क्लियर है क्या सर? अर्थ का कुछ द्रव्यमान भी होगा, मास भी होगा। मैंने मान लिया इसका मास कितना है सर, मान लीजिए कैपिटल एम है, मुझे नहीं पता कितना मास है, ठीक है। इसकी रेडियस मैंने मान ली दोस्तों, इसकी रेडियस है कैपिटल आर, मान लेते हैं, ठीक है। सर हम लोग कहां पर रहते हैं फ्रेंड्स, आप लोग अर्थ की सरफेस पर रहते हैं ना, हम लोग अर्थ की सरफेस पर रहते हैं ना, अंदर थोड़ी रहते हैं ना गड्ढे में या हवा में थोड़ी रहते हैं, अर्थ की सरफेस पर रहते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए फ्रेंड्स किसी भी वस्तु का भार है, मान लीजिए एम भार है, एम द्रव्यमान है। सर इस मार्कर को मान लीजिए इसका द्रव्यमान एम है, तो जैसे मैंने इसको छोड़ा ये नीचे की तरफ क्यों जा रही है, आप बता सकते हो क्या? बताते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स एक मास ये हो गया और एक मास ये हो गया, समझ रहे हो? तो फ्रेंड्स क्या एक मास ये हो गया, एक द्रव्यमान ये हो गया, पूरी की पूरी अर्थ, तो क्या दो द्रव्यमानों के बीच में आकर्षण बल होता है क्या? तो फ्रेंड्स आप लोगों का अब थोड़ा सा दिमाग क्या करने लग गया फ्रेंड्स, शाइन करने लग गया कि हाँ इसको फ्रेंड्स इस अर्थ ने अट्रैक्ट करा होगा।
क्लियर है क्या? तो फ्रेंड्स अगर इसकी और इसके बीच की दूरी में बताऊं तो क्या होगी दोस्तों, ये कैपिटल आर मान सकता हूं क्या? आप लोग बोलेंगे नहीं सर पृथ्वी की त्रिज्या क्यों मान रहे हो, यहां से लो ना डिस्टेंस। अरे सर पृथ्वी की त्रिज्या के रेस्पेक्ट में अगर बात करें, इसकी तुलना में ये दूरी कितनी से कम होगी यार, बहुत कम होगी ना। तो इसको मैं इसके केंद्र और पृथ्वी के केंद्र के बीच की दूरी में आर मान लूं क्या, जरा बताओ। और दोस्तों इसके और इसके बीच में लगने वाला अट्रैक्शन फोर्स कितना होगा, फॉर्मूला आप लोग जानते हो क्या होता है sir, G M one M two upon R square होता है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, कैपिटल जी, पहला मास किसको मान लो, इसको मान लो एम, दूसरा मास किसको मान लो, ये मान लो कैपिटल एम, और दोनों के बीच की दूरी को मान लो आर स्क्वायर। क्या प्यारे दोस्तों ये ही, क्या ये ही वो फोर्स है क्या जिसके द्वारा कोई एम द्रव्यमान की वस्तु अट्रैक्ट होगी, अर्थ इसको अट्रैक्ट करेगा। अब आपके दिमाग में आएगा कि आपने तो ये भी बताया था कि उतने ही फोर्स से ये अर्थ भी इसकी तरफ अट्रैक्ट होगा, बिल्कुल उतने ही फोर्स से अर्थ भी इसकी तरफ अट्रैक्ट होगा, लेकिन दोस्तों अर्थ का मास तो बहुत ज्यादा, इसका इनर्शिया इतना ज्यादा है क्या ये मोशन कर जाएगी क्या नहीं कर जाएगी, इसलिए केवल और केवल ये मास आपका नीचे आएगा, ऐसे नहीं अर्थ इसकी तरफ आ जाए, क्योंकि इसकी कैपेसिटी है ना बहुत कम है, इसका मास कम है, ये तो मूव कर जाएगा लेकिन अर्थ थोड़ी मूव कर जाएगी। समझ में आ गया? ठीक है दोस्तों, इतनी सी बात समझ में आ गई क्या? क्या मैं ये बोल सकता हूं क्या ये क्या है दोस्तों, ये वो फोर्स है जो अर्थ अट्रैक्ट कर रही है, जिस फोर्स से अट्रैक्ट कर रही है, जिस बल से आकर्षित कर रही है। और दोस्तों कायदे की बात बताऊं क्या, क्या किसी बॉडी पे दोस्तों नेट फोर्स को आप लोग एम ए के बराबर लिखते हो क्या बताओ? भाई आप लोगों ने बोला कि सर ये एम द्रव्यमान की वस्तु पे जो ये फोर्स लग रहा है ना, ये जो बल लग रहा है वो आपने बताया सर ये है। और दोस्तों क्या फोर्स बराबर मास इंटू एक्सेलरेशन होता है क्या? जी सर होता है। क्या मैं भी लिख दूं क्या? लो सर आप भी लिख दो। तो भैया ये m से ये m cancel हो गया, तो ये एक्सेलरेशन की वैल्यू क्या आ गई, capital G into M upon R square आ गया क्या, बोलो जरा बताओ। और दोस्तों इसी त्वरण को तो हम लोग गुरुत्वीय त्वरण बोलते हैं। कौन सा त्वरण? जिस त्वरण से अगर कोई ऑब्जेक्ट को मैं छोड़ूं तो जिस त्वरण से ये नीचे आ रहा है, पृथ्वी के आकर्षण के कारण जो त्वरण है, गुरुत्वीय त्वरण जो है, gravitation के कारण जो त्वरण है, इसी को ही तो दोस्तों हम लोग कैपिटल स्मॉल जी बोलते हैं। यानी स्मॉल जी की वैल्यू आ गई आपके पास में G M upon R square. और दोस्तों जब सारी वैल्यू पुट करोगे ना, कैपिटल जी की वैल्यू क्या होती है six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन, अर्थ के द्रव्यमान की वैल्यू पुट करोगे, रेडियस पुट करोगे तो फ्रेंड तब जाके आप लोग को आता है ये nine point eight metre per second square. बात समझ में आ गया क्या? अरे बात समझ में आ गया क्या दोस्तों, ये nine point eight metre per second square कैसा आता है? जब सारी वैल्यू पुट करेंगे ना, अर्थ का मास ये होता है five point nine two into ten की पावर ट्वेंटी फोर के जी, याद नहीं रखना है, ना ही अर्थ की रेडियस याद रखनी है। जस्ट मैं बता रहा हूँ ये डाटा जब हम लोग इसमें पुट करते हैं ना तब आता है आपके पास में nine point eight metre per second square. समझ में आ गया दोस्तों कहां से आया ये? समझ में आ गया कहां से आया?
समझ में आ गया क्या? तो ये 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर कैसे आया ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। दोस्तों आज आप लोगों को फील हो गया होगा कि आज यार mg है क्या। तो दोस्तों mg कुछ भी नहीं है, जो हम लोग जिस चीज को हम लोग वेट बोलते हैं ना, भार बोलते हैं सर, वो कुछ भी नहीं है। तो फिर वो क्या है सर? ये वो फोर्स है जिस फोर्स से पृथ्वी उस वस्तु को अपनी ओर आकर्षित कर रही है। ये है आप लोगों का वेट, ये है आपका mg। ठीक है सर, तो आगे भी चल लेते हैं, थोड़ा सा आगे चले। अब दोस्तों आप मुझे बताइए कि ये 9.8 की जो वैल्यू होगी, मतलब स्मॉल जी की वैल्यू, क्या ये यूनिवर्सल है क्या? क्या चंद्रमा पे भी यही होगी क्या, या किसी और प्लानिट पे भी यही होगी कि नहीं? दोस्तों ये जो जी है वो कहां पर है दोस्तों? अर्थ पे है। सर अगर किसी दूसरी सतह पर जाएंगे तो क्या होगा देखें, आइए देखते हैं। आप लोग पहुंच गए दोस्तों चंद्रमा पर, मून पर आप लोग पहुंच गए मून पर। तो प्यारे दोस्तों ये है मून, ये है चंद्रमा। अब ध्यान से समझना, अब वही एम द्रव्यमान की वस्तु यहां पर लेकर आया। क्या सर चंद्रमा का द्रव्यमान वो ही है क्या जो पृथ्वी का था? नहीं सर। क्या चंद्रमा का रेडियस वही है क्या जो पृथ्वी का था? नहीं। तो फ्रेंड्स क्या चंद्रमा इस एम द्रव्यमान की वस्तु को उतने ही फोर्स से आकर्षित करेगी क्या जितनी पृथ्वी कर रही थी? नहीं सर। तो क्या भार उसका उतना ही होगा क्या जितना पृथ्वी पर था? नहीं सर। या मैं बोलूं एम जी उतना ही होगा क्या जो पृथ्वी पर था? नहीं सर। आपको पता है दोस्तों एम जो रहता है द्रव्यमान सर वो फिक्स रहता है। द्रव्यमान चाहे कहीं पर भी लेके जाओ, पृथ्वी पे जाओ, चंद्रमा पे जाओ, मास आपका फिक्स रहता है। किसी जैसे ये मार्कर है, ये मान लो 200 ग्राम का है, तो मैं चंद्रमा पर लेके जाऊंगा तब भी 200 ग्राम का रहेगा, ये कहीं पर भी लेके जाऊंगा 200 ग्राम ही रहेगा। लेकिन दोस्तों सर वहां पर ये जी है ना, ये चेंज हो जाएगा। सर कैसे पता पड़ा? क्योंकि दोस्तों अब जो अट्रैक्टिंग कैपेसिटी हो जाएगी ना सर वो कम हो जाएगी आपकी, यानी सर जी आप लोगों का कुछ चेंज होगा। तो सर निकालेंगे कैसे? वही फॉर्मूला लगा दो, G M by R square. बस इस बार करना क्या है आप लोगों को, इस बार करना क्या है, इस बार मास किसका रखना है दोस्तों? मून का रखना है, और रेडियस किसकी रखनी है? मून की रखनी है। सर कितनी होती है? तो मास होता है मून का इतना, रेडियस होती है इतनी। सर याद रखनी है कि नहीं याद रखनी है? बस आप लोग जब यहां पर ये जो जी निकालोगे ना, इसको जी डैश बोल देता हूं। ये जी डैश क्या है दोस्तों? चंद्रमा पर गुरुत्वीय त्वरण। दोस्तों ये क्या है? चंद्रमा पर गुरुत्वीय त्वरण, चंद्रमा पर है, मून पर है। तो जब ये वैल्यू कैलकुलेट करते हो तो फ्रेंड्स हमारे पास में आती है 1.62 के आसपास। तो आप लोग इसको याद कैसे करो? कुछ नहीं, जो पृथ्वी का है ना जी, उसका बट्टे छह कर लो। क्लियर है क्या कि चंद्रमा पर जो गुरुत्वीय त्वरण होगा, पृथ्वी पे जो गुरुत्वीय त्वरण हो रहा था फ्रेंड्स, अर्थ पे जो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन था उसका क्या होगा? 1/6 होगा। इतनी सी कहानी क्लियर है? कहानी क्लियर है क्या? ठीक है।
अब एक चीज और समझेंगे दोस्तों यहां पर आप लोग, अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि किसी वस्तु का वेट कहां पर ज्यादा होगा, तो मान लेते हैं फ्रेंड्स किसी वस्तु का मास m होगा, अर्थ पर वेट कितना था, mg था, और चंद्रमा पर क्या होगा, m, और यहां पर ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन क्या है सर, अर्थ पे जो था उसका बट्टा चाहिए, यानी जी बाई सिक्स ही है, यानी एम जी बाई सिक्स हो जाएगा। वेट क्या होगा दोस्तों, वन सिक्स हो जाएगा आप लोग का चंद्रमा पर। इतनी सी बात क्लियर होगी। चले आगे। तो सर ये मैंने आप लोगों को एक छोटी सी बात बताने की कोशिश करी है कि अर्थ पर होगा तो वहां पर जी अलग होगा, चंद्रमा पर अलग होगा, अलग अलग जगह अलग होगा। लेकिन मेरा क्वेश्चन ये है कि जो आपने ये जो जी निकाला ना 9.8 अर्थ पे निकाला ना, अर्थ पे, पृथ्वी पर, दोस्तों क्या पृथ्वी पे भी हर जगह सेम रहेगा क्या? नहीं दोस्तों। अब हम लोगों ने तो फ्रेंड्स प्लानेट चेंज करके देख लिया कि परिवर्तन हुआ। अब दोस्तों अर्थ पे देखते हैं, पृथ्वी पे भी क्या दोस्तों इसके मान में परिवर्तन होता है कि अलग अलग जगह। तो हेडिंग आप लोग डाल लीजिए दोस्तों, जी के मान में परिवर्तन, change in the value of small g. कहानी क्लियर है प्यारे दोस्तों? सर इसके बाहर कुछ नहीं आएगा ना ntpc में सर, प्लीज आंसर। नहीं नयन जी आएगा, आप आईआईटी की चार बुक लेकर आओ, वो जब तक नहीं पढ़ोगे तब तक आप लोगों को इससे बाहर नहीं आएगा, मतलब तब तक आपका पूरा कवर नहीं होगा, है ना। आप वो तीन चार बुक वो लेकर आओ और मैं दस पंद्रह बुक और बता दूंगा, कमेंट में पिन कर दूंगा, सारी आप लोग पढ़ना, तभी वो आप लोग क्या होगा एग्जाम में वही आएगा। मतलब जब लिख दिया ntpc का है तो ntpc का ही तो हो रहा है दोस्तों, यही तो पढ़ना है आपको, और क्या, यही तो प्रॉब्लम है। आप दस जगह आप लोग करते हो जिसको खुद पता नहीं होता है। चलो मैं एक यूट्यूब चैनल पढ़ा रहा है टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन, चलो भैया ये ये पढ़ लेते हैं ये, अरे कुछ नहीं है, एक जगह कंसंट्रेट करो सारा। जब मैंने बोल दिया सारी चीज़ें आप लोगों का परफेक्ट वही होगा, एग्जाम ओरिएंटेड, एक भी चीज़ बाहर नहीं जाएगी, बस आप लोगों को मेहनत करनी है यहाँ पर, ठीक है। चलो आगे, अब जी के मान में परिवर्तन देखते हैं दोस्तों, ठीक है, चलो उसको देखते हैं। आप मुझे एक छोटी सी चीज बताओ, आपने ज्योग्राफी तो पढ़ रखी होगी बहुत जनों ने, अरे ज्योग्राफी में इतनी सी चीज तो जानते होंगे दोस्तों, ये होता है आपका इक्वेटर दोस्तों, ये होता है आपका विषुवत, इतनी तो चीज जानते होंगे। और ये भी आप लोग जानते होंगे सर, ये होता है आप लोगों के पोल यानी ध्रुव, ये होता है आप लोगों का नॉर्थ पोल और ये होता है दोस्तों आपका साउथ पोल। I hope इतनी सी चीजें आप लोग जानते होंगे। चलो आ जाओ अब सर, अभी आपने स्मॉल जी क्या निकाला था, इसकी वैल्यू क्या निकाली थी, G M upon R square निकाला था क्या, बोलो हाँ या ना? जी सर आपने निकाला था। अब सर आपको पता है अर्थ जो है वो बिल्कुल आपका स्फेयर नहीं है, थोड़ा सा चपटा हुआ है ना, मतलब फ्रेंड्स कुछ इस प्रकार से ना, मतलब थोड़ा सा थोड़ा सा मैं आपको ज्यादा बड़ा करके बता रहा हूं मैं, मतलब फील कराने के लिए, बाकी इतना नहीं होता। आप लोग होता है सर थोड़ा सा यहां से फैला हुआ होता है और यहां से थोड़ा सा चिपका हुआ होता है, मैं सही बोल रहा हूं क्या? मतलब अगर रियल अगर आप लोग देखोगे तो सर रियल कुछ इस प्रकार से होता है सर, अरे सही बोल रहा हूं क्या, सही बोल रहा हूं क्या? तो कहने का मतलब क्या है दोस्तों, जो ये वाली त्रिज्या है ना सर, ये वाली त्रिज्या वो क्या आती है सर, ज्यादा आती है, और ये वाली रेडियस क्या आती है, कम आती है। जो ये वाली रेडियस आती है ना, ये वाली त्रिज्या सर वो थोड़ी सी कम आती है, और ये वाली जो होती है ना, ये वाली जो होती है वो सर थोड़ी सी ज्यादा आती है। अब मुझे खुद बताओ, अब मुझे खुद बताओ दोस्तों, अरे इस जगह आप लोगों का ज्यादा होगा गुरुत्वीय त्वरण या इस जगह ज्यादा होगा? अरे प्यारे दोस्तों, पोल पे यानी ध्रुव पे उसके लिए आर की वैल्यू क्या है सर, कम है। अब आर की वैल्यू कम होगी तो फ्रेंड्स स्मॉल जी की वैल्यू क्या होगी सर, ज्यादा होगी। यानी इस जगह पोल पे, ध्रुव पर, इस जगह और इस जगह दोस्तों क्या होता है, गुरुत्वीय त्वरण ज्यादा होता है। और अभी इसी जगह तो हमने निकाला था कितना होता है सर, 9.81 होता है पोल पे। ध्रुव पर कितना होता है, 9.81 होता है। और जो क्या है दोस्तों, एक मैक्सिमम वैल्यू है, अधिकतम मान। इसके अलावा दोस्तों अगर आप लोग इक्वेटर की तरफ चलोगे, अगर आप लोग पोल से, ध्रुव से अगर आप लोग इक्वेटर की तरफ चलोगे तो दोस्तों जी का मान क्या होता है सर, कम होता है। पहली चीज कम समझ में आएगी, जी का मान कम होता है। सारी चीजें लिखवा दूंगा, पहले समझो इसको। जी का मान कम होता है, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या है, मुझे एक चीज बताओ, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या है, मैं आप लोगों से यह पूछ रहा हूं, ये चीज समझ में आ गई। दूसरी चीज मैं आप लोगों से यह पूछ रहा हूं, एक कॉमन सेंस लगा के बताओ दोस्तों, ये है आपकी अर्थ है, अगर आप लोग अर्थ से, अर्थ की सरफेस से कुछ ऊंचाई पर जाओगे तो गुरुत्वीय त्वरण का मान कम होगा या ज्यादा होगा? जल्दी से कमेंट करके बताओ दोस्तों। अर्थ की सरफेस से, ये पृथ्वी की सतह है, इस सरफेस से अगर ऊंचाई पर जाओगे तो गुरुत्वीय त्वरण का मान कम होगा या ज्यादा होगा? बताओ। कम होगा, बहुत अच्छी बात है। कैसे पता पड़ा? आप लोग को जब भी डाउट हो ना, एक काम करना, एम द्रव्यमान की वस्तु को यहां पर ले जाना आप। अब आप लोग मुझे खुद बताओ, जब एम द्रव्यमान की वस्तु जब यहां पर थी तब ज्यादा अट्रैक्ट होती, और जब आप लोग ऊंचाई पर ले गए तो दोस्तों दूरी बढ़ गई ना सर, यानी सर अब कम अट्रैक्ट होगा, अब जो एक्सेलरेशन आएगा वो कम होगा। यानी मैं क्या बोल सकता हूँ कि सारे पॉइंट लिखवा दूंगा। क्या मैं बोल सकता हूँ कि दोस्तों हाइट पर जाने पर, ऊंचाई पर जाने पर दोस्तों गुरुत्वीय त्वरण का मान कम होगा? बताओ क्या मैं बोल सकता हूँ क्या? जी सर बोल सकता हूं। अब देखो दूसरा, अब इसमें देखो कंफ्यूज होंगे बहुत सारे स्टूडेंट। मुझे ये बताओ दोस्तों, अगर आप लोग अर्थ में गहराई में जा रहे हो, अंदर गहराई में जा रहे हो, गहराई में, गहराई पर जाने पर फ्रेंड्स क्या होगा गुरुत्वीय त्वरण के मान पे, गहराई डेप्थ में जाने पर बताओ, गहराई पर जाने पर क्या होगा? गहराई पर जाने पर क्या होगा मुझे आप लोग बताइए।
तो अब बहुत जने क्या सोचेंगे सर कैसे भी मान लो अगर एम द्रव्यमान की वस्तु यहाँ पर जाती तो सर अर्थ के और उसके बीच में सर दूरी कम हो गई, सर ज़्यादा अट्रैक्ट करेगा, ज़्यादा गुरुत्वीय त्वरण होगा। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों मुझे एक चीज़ बताओ, अगर कोई ये जाएगा तो अर्थ इसको यहाँ से तो अट्रैक्ट करेगा, समझ लिया, लेकिन अर्थ का ये वाला पार्ट भी तो इसको अट्रैक्ट करेगा, मतलब कुछ वाला फोर्स आपका ऊपर भी तो लग रहा है, क्योंकि ये भी तो अट्रैक्ट करेंगे अपनी तरफ। मतलब कहने का मतलब ये है दोस्तों, सौ बातों की एक बात दोस्तों, ऊंचाई पर जाओ और गहराई पर जाओ दोस्तों, स्मॉल जी का मान, गुरुत्वीय त्वरण का मान कम होता है। अभी जितनी मैंने रामायण बताई इसको नोट्स में लिखवा दूं क्या, तो आ जाइए दोस्तों। तो जी का मान पृथ्वी की सतह से ऊपर और गहराई दोस्तों दोनों ही जगह जाने पर घटता है, ये पहला पॉइंट आप लोग ध्यान रखिए। दूसरा पॉइंट क्या है दोस्तों, जो जी का मान होता है ना, स्मॉल जी का मान, वो ध्रुव पर क्या होता है दोस्तों, अधिकतम होता है। और तीसरी चीज ध्यान रखिए, अगर हम लोग केंद्र की बात करें, अरे दोस्तों केंद्र पर अगर कोई एम द्रव्यमान ले जाओगे सर, इन दोनों के बीच में कोई दूरी बची नहीं सर, कुछ अट्रैक्शन ही नहीं होगा, ठीक है, अट्रैक्शन नहीं होगा सर। इस जगह जी का मान क्या होगा, पृथ्वी के केंद्र पर शून्य होता है। क्यों? क्योंकि फ्रेंड्स ये वाला इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेगा, कहने का मतलब यह है इधर तो कुछ मास बचा नहीं, बल्कि वो और कर लेगा, मतलब इस जगह कुछ रहेगा ही नहीं आपका, स्मॉल जी आपका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ये तीनों पॉइंट आप लोगों को ध्यान रह जाएंगे क्या दोस्तों? चले आगे बताओ। आज क्लास थोड़ी सी लेट स्टार्ट हुई टेक्निकल इशू की वजह से, वरना आज पूरा चैप्टर खत्म कर देता मैं आज ही, वरना पूरा चैप्टर मैं आज ही खत्म कर देता दोस्तों। चले चलो आगे चलिए फ्रेंड्स, कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, आंसर आप लोग बताइए। कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं हम लोग, आप लोग आंसर बताइए इसका, ध्यान से देखेंगे, आंसर आप लोग बताइए। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, दोस्तों गुरुत्वाकर्षण के कारण जो त्वरण होता है वो कहां पर क्या होता है, ये आप लोग मुझे बताइए। पहला क्वेश्चन दे रखा है decrease from equator to pole. बोला ये जा रहा है दोस्तों जो इक्वेटर है, जो विषुवत है, जिसको भूमध्य बोलते हैं, तो यहां से दोस्तों अगर आप लोग पोल्स की तरफ चलोगे घटता है क्या? नहीं सर, पोल पे तो आपका ज्यादा होता है, यहां पर कम होता है, बल्कि यहां से यहां पर जाने पर तो सर बढ़ेगा, तो ऑप्शन नंबर ए नहीं हो सकता है। Decrease from poles to equator, बिल्कुल सही बात है दोस्तों, ध्रुव पर ज्यादा होता है, इक्वेटर पे कम होता है। ध्रुव से अगर इक्वेटर की तरफ आओगे तो दोस्तों घटेगा, ऑप्शन नंबर बी सही है। Is maximum at the centre of earth, दोस्तों नहीं, पृथ्वी के केंद्र पे तो सर शून्य होता है, जीरो होता है। Is maximum at the equator, नहीं सर, पोल पे ज्यादा होता है। कहानी क्लियर है क्या? चले एक बार कमेंट्स देख लेता हूं मैं।
आगे चले, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों की स्क्रीन पे, ध्यान से देखिए, आंसर आप लोग बताइए। बोला जा रहा है निर्वात में। दोस्तों निर्वात का मतलब होता है वैक्यूम, वैक्यूम का मतलब होता है जहां कुछ भी नहीं हो, एयर का एक पार्टिकल भी नहीं हो, कुछ भी नहीं हो, उसको हम लोग बोलते हैं वैक्यूम, निर्वात। वहां पर 10 मीटर की दूरी पर दो पत्थर रखे हैं आपने जिनका द्रव्यमान है 1 किलोग्राम और 4 किलोग्राम, इनके बीच में गुरुत्वाकर्षण बल कितना होगा? ठीक है, आइए सॉल्व करते हैं। तो फ्रेंड्स बहुत जने अगर इसमें ऑप्शन में जीरो लिखा होता ना एक जना, तो फ्रेंड्स बहुत जने इस पे टूटते, जीरो टिक करते, आप करते ऐसे, एग्जामिनर करता ऐसे। समझ गए क्या क्यों करते, आ जाइए समझते हैं। तो फ्रेंड्स ये एम वन मास है और दोस्तों कोई दूसरा एम टू मास है, इनके बीच की दूरी आपको दे रखी है आर। फ्रेंड्स अट्रैक्शन फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, G M one M two upon R square. आप लोग मुझे खुद बताइए दोस्तों, इन M one M two mass को चाहे आप लोग दूध में जाके रख दो, पानी में जाके रख दो, तो फ्रेंड्स क्या इसका मान चेंज हो रहा है क्या? कैपिटल जी का मान चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा? क्लियर? तो फ्रेंड्स फिर आप लोगों का इसलिए तो मैंने बोला है कि ये आप लोग का यूनिवर्सल है, मतलब इसकी कहीं पर भी ले जाओ, कहीं पर भी फ्रेंड्स ये जो कैपिटल जी होता है इसकी वैल्यू चेंज नहीं होती है। ठीक है, तो निर्वात में रखो, कहीं पर भी रखो, ये जीरो कभी भी नहीं होना, इसकी वैल्यू फिक्स रहती है। कितनी रहती है? Six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन। एम वन कितना दे रखा है? एक दिया हुआ है आपको 1 किलोग्राम, एक दिया हुआ है 4, तो ये आपका 4 हो जाएगा। डिस्टेंस कितनी दे रखी है दोस्तों? आर दे रखी है। आर कितनी है आपके? 10 है, 10 का स्क्वायर कर लो फ्रेंड्स, 10 की पावर 2 हो जाएगा। तो इसको कैसे सॉल्व करें? ये आपका six point seven six seven into four, six point six seven into four को मैंने यहाँ पर लिख दिया, 10 की पावर 2 ऊपर जाएगा तो क्या बच जाएगा? 10 की पावर माइनस दो हो जाएगा, यानी 10 की पावर माइनस तेरह हो जाएगा। अब सर सॉल्व कैसे करें? तो सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है। देखो ये 10 की पावर माइनस थर्टीन है ना, ये ऑप्शन हो सकता है कि ऑप्शन ए? ऑप्शन ए नहीं हो सकता। 10 की पावर माइनस इलेवन ये तो हो ही नहीं सकते दोस्तों, एक ही ऑप्शन बचा ऑप्शन नंबर बी। और आप लोग करके भी देख सकते हो six point six seven into four है। भाई अगर ये 6 होता तो 6 इंटू चार चौबीस होता, लेकिन 6 नहीं है, 6 से ज़्यादा है, 24 से ज़्यादा आएगा, 26.6 के आसपास आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चले आगे, चलिए। हाँ, अब मैं आप लोगों को एक चीज़ बोल रहा था ना कि फ्रेंड्स कोई भी दो मासेज आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट क्यों नहीं कर रहे। जैसे मेरा भी कुछ द्रव्यमान है, इसका भी कुछ द्रव्यमान है, क्योंकि देखिए दोस्तों कितना कम फोर्स आ रहा है। अगर 1 किलोग्राम और 4 किलोग्राम की कोई वस्तु है ना, उसके बीच में जो लगने वाला आकर्षण है कितना कम आ रहा है, 10 की पावर माइनस थर्टीन, यानी zero point zero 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 कितना कम आ रहा है, ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल आ रहा है। ठीक है, तो ये मजा कब आता दोस्तों, जब ये एम वन और एम टू तो बहुत ज़्यादा होते हैं दोस्तों, बहुत ज़्यादा होते हैं, तब जाके लगता कि हाँ भाई कुछ आकर्षण हो रहा है। चलिए आंसर बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन का।
हाँ, पीडीएफ के बारे में आप लोग कमेंट में मिल जाएगी और मैं चैनल पे भी डालता हूँ, है ना, तो बाकी के बच्चे बता देंगे कहाँ मिलते हैं। चलिए इसका आंसर बताइए, दोनों द्रव्यमानों के बीच गुरुत्वाकर्षण बल का मान क्या होगा? तो एक आपको 15 दिया हुआ है, एक 20 दिया हुआ है, इनके बीच की दूरी 20 है। तो अट्रैक्शन फोर्स आप लोग जानते हैं friends, G M one M two upon R square होता है। तो ये कैपिटल जी, पहला मास कितना है 15 है, दूसरा कितना है 20 है, दूरी कितनी है 20 है, 20 का स्क्वायर कर दो, या आपके कैंसिल, 5 से गया 3 बार में, 20 गया 4 बार में, थ्री जी बाई फोर आपका राइट आंसर हो जाएगा, option number D, three G by four. चले आगे, क्लियर है? कोई प्रॉब्लम कोई समस्या हो तो बताइए। सर आज का टाइम हो चुका, अगर आज बोर्ड में प्रॉब्लम नहीं आती है तो फ्रेंड्स हम लोग आज ही पूरा कर लेते हैं ना, आज ही हम लोग पूरा कर लेते हैं, लेकिन कोई बात नहीं, कल हम लोग इसको पूरा कवर कर लेंगे इस चैप्टर को, वरना आज पूरा प्लान था मेरा कि आज ही हम लोग कवर कर लें। तो friends thank you so much. और मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोग कोई भी सब्सक्रिप्शन ले तो नीरज 11 रेफरल कोड लगाइए, जिससे 10% आपको डिस्काउंट मिल जाए। और फ्रेंड्स शाम को 4 बजे मैं अनअकैडमी पे फ्री टेस्ट लेता हूं। क्लास के स्टार्टिंग में मैंने प्रोसीजर बता दिया कैसे ज्वाइन करना है, आप लोग ज्वाइन करिए शाम को 4 बजे। और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं शाम को 4 बजे अनअकैडमी पे और सुबह 9:30 बजे अपने यूट्यूब पे। और आज के लिए मैं फिर से एक बार सॉरी बोलता हूँ फ्रेंड, जो टेक्निकल इशू हो गया इससे मैं आपके लिए माफ़ी चाहता हूँ। चलिए दोस्तों, इसकी पीडीएफ मैं आपको कमेंट में पिन कर दूंगा, ठीक है। Bye bye, take care.